Hello and welcome to Telly Talkies. दोस्तों, bigg Boss OTT के घर के अंदर shivani छा गई। shivani ने बनाया ऐसा देसी खाना कि सबने चाट ली अपनी उंगलियां। वह लगा कृतिका को बड़ा झटका, पायल ने किया shivani को सपोर्ट। क्या हुआ, कैसे हुआ और किस तरीके से shivani की वजह से पायल और कृतिका के रिश्ते का सच भी धीरे-धीरे सामने आया, पूरी खबर हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बताएंगे। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी आप जरूर दबा दें। दोस्तों, bigg Boss के घर के अंदर बीती रात देसी खाना बना। वेल, आपको बता दें कि bigg Boss ने रो रो कर इन लोगों को थोड़ा बहुत राशन दे दिया है, इन पर तरस खाकर। और bigg Boss ने कह दिया है कि अब तुम लोग एक हफ्ते तक इसी राशन को चलाओगे, मैं तुम्हें कुछ भी नहीं दूंगा। और ऐसे में घर वालों ने भी bigg Boss की बात मान ली है और ये कहा है कि बस आप खाने को कुछ दे तो दो हमें। ऐसे में bigg Boss ने खाना तो दे दिया, लेकिन सवाल ये था कि खाना इतनी लेट बना मिला है तो आखिर कौन बनाएगा। भूख सबको जोरों की लग रही थी। shivani ने कहा, अरे रुको, हम बनाते हैं, देखो मिर्च का ठेचा और साथ में बनाएंगे चावल। अगर ना चाट ली तुम सबने अपनी उंगलियां तो हमारा नाम बदल देना। shivani किचन में घुसी और उसने चावल और मिर्च का ठेचा बनाया। मिर्च का ठेचा और चावल को देखकर लोग अपनी अजीब अजीब सी शक्लें बना रहे थे, क्योंकि सबको लग रहा था कि पता नहीं ये गांव वाली देहातन क्या ही बना देगी। लेकिन चावल इतने स्वाद थे कि पूछिए मत। सबसे पहले चावलों को पायल ने खाया और ऐसे में हर कोई पायल से पूछने लगा कि कैसा बना है। पायल ने कहा, खाना ऐसा बना है कि उंगली के साथ हाथ भी खा जाओगे। जिसके बाद shivani ने सबको बड़े ही प्यार से खाना परोसा। और आपको बता दें कि रात को ही चावल पूरी तरीके से खत्म हो गया, चावल का एक दाना भी नहीं बचा। सभी घर वालों ने मिलकर shivani की तारीफ की और shivani के हाथ के खाने की भी तारीफ की। लेकिन यहाँ पर कृतिका का चेहरा उतर गया था। कृतिका ने छूटते ही ये कहा कि अरे ठीक है, अब इसने बना दिया तो बना दिया, लेकिन इससे अच्छा हम बना सकते थे। ऐसे में पायल ने साथ ना देते हुए कृतिका का, shivani का साथ देते हुए ये कहा कि बना दिया ना इसने, अब तो खा ले। वेल, दोस्तों, साफ है कि ये दोनों एक दूसरे को पसंद तो नहीं करती हैं, लेकिन सामने से ये ज़रूर दिखाती हैं कि ये दोनों एक दूसरे को पसंद करती हैं। आप क्या कहेंगे? आप अपनी राय हमें कमेंट्स में ज़रूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना।